Hello and welcome friend, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Masters in Ethical Hacking पे। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे एक छोटी सी लापरवाही आपके लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का कारण बन सकती है। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और काफ़ी कुछ इस वीडियो को देखने के बाद आपकी समझ में आ जाएगा। जो भी टॉपिक्स आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं उन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको एक ऐसा प्रैक्टिकल ट्रिक बताऊँगा जिसकी मदद से ये कुछ करना बहुत आसान होता है किसी भी अटैकर के लिए। मतलब मान लीजिए जो आप यहाँ पे दिखाई दे रही हैं चीज़ें, ये सारी चीज़ें बहुत ईजी वर्क है। आपको लग रहा होगा कि ये एक जोक है, मैं आपको बता दूं प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाने वाला हूं, ये जोक नहीं है। पूरे वीडियो में आपको इससे रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। इसके साथ ही मैं आपको बता दूँ ये वीडियो उन लोगों के लिए भी आंखें खोलने वाला है जो लोग सोचते हैं कि आईडी एक बहुत छोटी सी चीज़ है और इसी की वजह से आ, अपने आप को एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम में डाल लेते हैं। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, नोटिफिकेशन आइकन आइकन को जर, ज़रूर दबाएँ ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन जो है वो लगातार मिलती रहे। एंड दोस्तों अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें व्हाट्सएप के किसी भी ग्रुप में जाके, ताकि आने वाले टाइम में लोग इस तरह की गलतियां ना करें और खुद को बचा सकें इस तरह की प्रॉब्लम से। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम न लेते हुए मैं शुरू करता हूं आज की इस इंटरेस्टिंग क्लास को। सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या ये पॉसिबल है और अगर पॉसिबल है तो किस तरह से ये पॉसिबल है। तो सबसे पहले ये जो काम करना है, जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया कि ईमेल आईडी की मदद से ऐसा हो सकता है, जो कि आपको सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं इंस्टा फेसबुक वगैरह, तो आप सोचेंगे ईमेल आईडी की मदद से कैसे, तो वो हम देखेंगे प्रैक्टिकली। देन सबसे पहले देखिए यह एक वेबसाइट है जिसका नाम है आधार सर्विसेज। वास्तव में गवर्नमेंट ने इसे हमारे फ़ायदे के लिए बनाया, लेकिन आप जैसा कि आप सभी जानते हैं एक हैकर जो होता है हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स सोचता है, उसकी सोच हमेशा हम लोगों से अलग होती है। तो मैं इसी की मदद से बताऊंगा कि इसमें बनाया फ़ायदे के लिए गया है, लेकिन लोग इसका क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ देखिए, जैसे आप इस वेबसाइट पे जाएंगे यहाँ पे इसकी कुछ फंक्शंस हैं। आधार सर्विसेज यानी कि इसके द्वारा दी गई सर्विस जिनमें आप आधार कार्ड को वेरीफाई कराते हैं, बायोमेट्रिक फीचर्स को लॉक अनलॉक करते हैं और बहुत सारी चीज़ें। तो आप कहेंगे कि ये इससे कुछ खास चीज़ें नहीं हुई है तो हमको पता है, लेकिन अब इससे आगे हम स्टेप बाय स्टेप बढ़ेंगे, बाकी चीज़ें क्या हैं। तो आप देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है रिट्राइव लॉस्ट और फॉरगॉटन ई आई डी, यानी कि अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है, आप भूल गए हैं, तो अपनी ईमेल आईडी की मदद से भी उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो देखते हैं कैसे। यहाँ देखिए, यहाँ पे जैसे ही मैं उस ऑप्शन पे क्लिक करूंगा रिट्राइव वाले ऑप्शन पे, रिट्राइव लॉस्ट और फॉरगॉटन ई आई डी, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नाम लिखना है और बस ईमेल आईडी देनी है। तो आप ये कह सकते हैं कि नाम और ईमेल आईडी बस। बिल्कुल दोस्तों मैं आप लोगों से सही कह रहा हूँ, नाम और ईमेल आईडी जब आप यहाँ पे देंगे तो आपकी ईमेल आईडी यानी कि जो भी ईमेल आईडी होगी, मान लीजिए किसी ने ईमेल आईडी पे कंट्रोल बना रखा है तो उस आईडी पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। जैसे ही आप सेंड ओटीपी करेंगे, कोड जाने के बाद जैसे ही आप यहाँ पे कोड डाल देंगे और ईमेल से उसे वेरीफाई कर देंगे, आपके पास सीधा देखिए इस तरह का ऑप्शन आएगा, OTP send to your registered email ID, यानी कि ओटीपी आपकी ईमेल आईडी पे जा चुका है। उसके जस्ट बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि आपको ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड ई आधार, यानी कि सिर्फ ईमेल आईडी पर अगर किसी ने कंट्रोल बनाया तो वो आपके आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकता है। अब आप कहेंगे कि ये क्या, दोस्तों आधार कार्ड किन चीज़ों में ज़रूरी है मैं आपको बता देता हूँ। आधार कार्ड की मदद से ही आप सिम निकलवाते हैं, आधार कार्ड की मदद से ही आप बैंक में खाता खोल पाते हैं और बहुत सारी चीज़ें आप आधार कार्ड की मदद से ही करते हैं। अगर कोई आपका आधार कार्ड डाउनलोड कर ले तो आप समझ नहीं सकते कितनी चीज़ों पर वो कर सकता है। चलिए ये तो पहला स्टेप हुआ। दूसरे स्टेप के बारे में हम बात कर लेते हैं कि आधार कार्ड से और क्या जाना जा सकता है। दोस्तों आधार कार्ड की मदद से मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा कि क्या-क्या किया जा सकता है। जैसे कि आधार कार्ड की मदद से ये देखा जा सकता है कि जो आपका आधार कार्ड है, यहाँ मैंने एक स्क्रीनशॉट लिया हुआ है, अब देख ये आपको दिखाएगा कि आपका आधार कार्ड, क्योंकि आधार कार्ड तो हमने डाउनलोड कर लिया था लास्ट वाले ऑप्शन से, तो यहाँ मैंने सिर्फ आधार कार्ड का नंबर डाला और आधार कार्ड का नंबर डालने के जस्ट बाद ये मुझे बताएगा बैंक से वो मेरा आधार कार्ड लिंक है या नहीं है। अगर लिंक है, मान लीजिए आधार कार्ड लिंक है बैंक से, तो कौन सी बैंक से, ये देखिए बैंक के बारे में जानकारी हमें मिल गई, तो आधार कार्ड से हमें इन्फॉर्मेशन मिली बैंक के बारे में। अब एक बहुत बड़ी समस्या आ रही है जो है मोबाइल नंबर। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपके आधार कार्ड से कौन-कौन से मोबाइल नंबर और कौन-कौन सी सिम चल रही है, तो ये बहुत आसान है। देखिए जैसे ही मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे ये आप जान सकते हैं कि आपके आधार से कौन सी सिम कनेक्टेड है। तो यहाँ आप देखिए, यहाँ एक ऑप्शन होता है जिसकी मदद से हम देख, देख पाएंगे। तो ये देखिए आधार सर्विसेज ऑन एसएमएस, और जैसे ही आप यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन पे जाएंगे तो मैं दिखाता हूँ कैसे हम देख पाएंगे कि आधार से कौन सी चीज़ें लिंक हैं, कैसे हम देख सकते हैं। तो ये देखिए आधार लिंकिंग स्टेटस, तो ये लिंकिंग बैंक लिंकिंग को दिखा रहा है। और इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, ये देखिए ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री। दोस्तों ये वो ऑप्शन है जिसकी मदद से आपको पता चलेगा कि आपका आधार कार्ड कहाँ कहाँ ऑथेंटिकेट हुआ है, यानी कि कई बार हम अपने आधार कार्ड से या आपके आधार कार्ड से किसी ने सिम निकलवाई है तो इस ऑप्शन की मदद से आप चेक कर सकते हैं। दूसरा, जैसे कि मैं बता रहा था एज ए हैकर के हिसाब से सोचने वाली बात, अगर उसे आधार कार्ड डाउनलोड कर लिया है तो सिर्फ सिक्योरिटी कोड देकर वो ये पता लगा सकता है कि आपके आधार पे कौन-कौन सी सर्विसेज चली हुई हैं और कब-कब ओटीपी उस पर गया है। चलिए मैं थोड़ा प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कैसे। तो यहाँ पे लोगों के माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जैसे कि मान लीजिए कि हमारे पास ओटीपी कैसे आएगा, तो मैं बता दूं आधार कार्ड से आप डुप्लीकेट सिम, यानी कि अगर सिम खो जाती है तो हम आधार कार्ड की मदद से दोबारा निकलवा लेते हैं, जो कि ज़्यादातर हैकर्स इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सेकेंडली आप देखिए यहाँ पे आप किस तरह का ऑथेंटिकेशन के बारे में जानना चाहते हैं, बायोमेट्रिक, डेमोग्राफिक। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ओटीपी वगैरह से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, टाइमिंग दे दी। इसमें टाइमिंग थोड़ा फिक्स होती है, जो इसमें लास्ट डेट है उससे आगे की रिकॉर्ड्स आप नहीं निकाल सकते। तो ये कह रहा कि 50 रिकॉर्ड आप निकाल सकते हैं, मैंने 50 रिकॉर्ड डाले और वेरीफाई कर दिया इसे।
आफ्टर वेरिफिकेशन आप देखेंगे कि लास्ट टाइम जो भी ओटीपी का इस्तेमाल किया गया है उस तरह की इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे पता चल जाएगी। अच्छा, सिम और उससे रिलेटेड काफ़ी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ देख सकते हैं। ये देखिए ऑथेंटिकेशन, ओटीपी कब कब भेजे गए हैं, पूरा रिकॉर्ड यहाँ पे आ गया है और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ आपको मिल जाएगी। और कौन कौन सी सिम कनेक्टेड है, कौन कौन सी सिम्स को ऑथराइज कराया गया है उस आधार कार्ड से, वो भी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अच्छा, बैंक का पता चल गया और बैंक के बाद लास्ट डिटेल्स का पता चल गया। इन सब के अलावा आप देखिए फ़ोन नंबर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप यहाँ देखेंगे कि फ़ोन नंबर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कि आधार नंबर किस एज बैंड से और किस नंबर से कनेक्टेड है। तो देखिए नंबर का आपको पता चल गया, बैंक डिटेल्स का पता चल गया, ये सारी चीज़ें बहुत छोटी छोटी चीज़ों से ही पता चल पा रहा है। बिकॉज ऑफ दिस मैंने यहाँ आपको करके दिखाया है। अब हम बात करेंगे कि मान लीजिए आधार कार्ड है हमारे पास लेकिन मोबाइल नंबर उससे लिंक ना हो तो भी वो डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि आधार की एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिससे आप बिना मोबाइल नंबर के आप आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ये इसकी फैसिलिटीज आप देखिए ऑर्डर आधार रिप्रिंट का एक ऑप्शन होता है और यहाँ पे आप क्लियरली देखेंगे आधार नंबर आपको देना है जो कि हमने ईमेल आईडी से डाउनलोड कर लिया था, सिक्योरिटी कोड देना है और ये यहाँ पे क्लिक करना है my mobile number is not registered. तो आप जो नंबर देंगे, ऐसा क्लिक करने के बाद ये कह रहा है कि नॉन रजिस्टर्ड नंबर दीजिए, तो जब आप नंबर देंगे तो उसी नंबर पे ओटीपी जाएगा जो आपने दिया है। तो इस तरह से आपका जो फेक नंबर है वो इस नंबर के साथ भी रजिस्टर्ड हो सकता है और ऐसा करने में बहुत सारे लोग सक्सेसफुल हो सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि मात्र एक ईमेल आईडी से हम कितना कुछ कर पा रहे हैं। ईमेल आईडी से हम आधार तक पहुंचे, आधार से हम बैंक, बैंक से हम मोबाइल नंबर पहुंचे और आधार हमारे पास है तो मोबाइल नंबर को चेंज कराना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती। आधार हमारे पास है तो बैंक, और अगर मान लीजिए मोबाइल मेरे पास आ जाता है डुप्लीकेट, सेम सिम को अगर मैं बंद करा देता हूँ, तब तक सामने वाला बंदा समझेगा, तब तक बहुत कुछ हो चुका होगा। और सारा काम ओटीपी से होता है, चाहे आपका Instagram हो, फेसबुक, व्हाट्सएप कुछ भी हो, तो ओटीपी की मदद से बहुत कुछ किया जा सकता है। आप समझ गए होंगे, ज़्यादा डीपली मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन एक छोटा सा फीचर जो कि हमारे फ़ायदे के लिए दिया गया था, एक हैकर उस फीचर की मदद से क्या कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे सिक्योर रहने के तरीकों के बारे में। तो दोस्तों ये आप जरूर देखें, हमेशा टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन रखें अपनी जितनी भी ऑनलाइन ईमेल आईडीज़ वगैरह हैं, ये फंक्शन होता है सभी के अंदर, टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन रखें। पर्सनल आईडी को आप किसी भी पब्लिक नेटवर्क पे इस्तेमाल ना करें, यहाँ तक कि अपने दोस्तों के फ़ोन और कंप्यूटर्स पे भी आप पर्सनल चीज़ों आईडीज़ का इस्तेमाल ना करें। हमेशा ट्रस्टेड और अपडेटेड एंटीवायरस का इस्तेमाल आप करें, चाहे वो लैपटॉप हो चाहे आपका मोबाइल फ़ोन हो। और अपनी कभी भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, चाहे वो मैसेज हो या ओटीपी, किसी के साथ शेयर ना करें। और टाइम टू टाइम अपने पासवर्ड को चेंज करते रहें, हो सके तो हर पंद्रह दिन में अपना पासवर्ड चेंज कर लें और अपने मेल्स को प्रॉपरली चेक करते रहें, क्योंकि ज़्यादातर जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारे मेल्स के जरिए ही हमें मिलती है। और कभी भी अगर आपको लगा आपकी ईमेल आईडी हैक हो गई है, ऐसा कुछ हो गया है, तो जल्दी से जल्दी उसे सिक्योर करने की कोशिश करें, क्योंकि आप जान चुके हैं कि ईमेल आईडी से क्या किया जा सकता है। और उसी के साथ मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हो सके जितने भी आपके व्हाट्सअप ग्रुप्स हैं, जहां अगर आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो वो हर जगह से शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चीज़ की जानकारी मिल सके और वो खुद को सिक्योर रख सकें। Thank you, good bye.